नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top और मैं हूं आपके साथ श्रद्धा। हमने आपको इससे पहले भी बताया था कि Bihar Police अब हाईटेक हो रही है। बिहार में शराबबंदी कानून को सफल बनाने के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। पुलिस अब हाईटेक होते हुए नजर आ रही है। जी हाँ, आपको बता दें कि पुलिस अब ड्रोन का इस्तेमाल कर रही है शराब माफियाओं को पकड़ने में। इससे पहले भी हमने आपको एक पैकेज सुनाया, बताया था, न्यूज़ दिखाया था, उसमें हमने आपको बताया था कि किस तरीके से पुलिस ड्रोन का इस्तेमाल करके रात के समय में ड्रोन से रेकी करती है पुलिस और उसके बाद सुबह के समय में जाकर ड्रोन की सहायता से वहां पर जाकर शराब माफियाओं को पकड़ती है और उनका जो भी जहां पे अड्डा है, जो भी जहां पे शराब जगह जो धंधा चल रहा है, उसको जाकर पुलिस जो उनका भट्टियों को ध्वस्त करती है और शराब माफियाओं को पकड़ती है। आपको बता दें, आज ड्रोन से ड्रोन का पहला वीडियो जो है वो सामने आया है। किस तरीके से पुलिस ड्रोन से चीज़ों को कैप्चर करती है, निगरानी रखती है ड्रोन के माध्यम से और उसके बाद किस तरीके से पुलिस वहां पहुंचकर शराब माफियाओं को पकड़ती है। इससे पहले भी पुलिस लगातार पहल कर रही थी, लगातार कोशिश की जा रही थी कि शराब माफियाओं को पकड़ा जाए, लेकिन इससे पहले कि पुलिस पहुंचती, शराब माफियाओं को किसी ना किसी तरह से पता चल जाता था। शराब माफियाएं माफियाओं जो हैं वो वहां से भाग जाते थे, भागने में सफल होते थे या फिर सबूत को नष्ट कर दिया जाता था। लेकिन ड्रोन की मदद से अब हो क्या रहा है कि पुलिस को पहले से ही ब्लूप्रिंट मिल जा रही है चीज़ों की, ड्रोन के कैप्चर में फोटोज़ आ जा रही हैं, वीडियोज़ आ जा रहे हैं, जिससे पुलिस को अब जगहों पर पहुंचना में पहुंचने में आसानी हो, होती है। पुलिस रात के समय में रेकी करती है और उसके बाद दिन के समय में ड्रोन के सहायता से उसी जगह पर पहुंचकर रेड मारती है और शराब माफियाओं को पकड़ा जा रहा है। ये एक अच्छी पहल है और कहीं ना कहीं इसका असर जो है अब देखने को मिल रहा है। हालांकि अभी कुछ ही जगहों पर इसकी शुरुआत की गई है। अभी तीन से चार एजेंसी से ड्रोन लिया जा रहा है। पुलिस जो कि पुलिस की टीम से जो की जो खबर आई थी उसमें बातचीत में यही सामने आया था कि आगे चलकर और भी एजेंसियों से बातचीत की जाएगी, सहायता ली जाएगी और ड्रोन सप्लाई किया जाएगा, जिससे और भी बिहार की अन्य अन्य जगहों पर भी जो रेकी सिस्टम है ड्रोन के ज़रिए उसको स्टार्ट किया जाएगा। और इस तरीके से जो शराब माफियाओं के द्वारा जो शराब बनाया जा रहा है, जहरीली शराब बनाई जा रही है रात के समय में, जिसका सप्लाई ज़्यादा होता है रात के समय में, जहाँ पे जहरीली शराब ज़्यादा मात्रा में बनाई जाती है, या फिर दिन के समय भी में भी जो जो भी सप्लाई, जो भी चेन चल रहा है उसको तोड़ा जा सके और पुलिस लगातार इसकी कोशिश में, पहल में लगी हुई है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप देख रहे हैं The India Top. धन्यवाद।